जजपा के साथ गठबंधन करो, दो सीट हमें दो, देखो सुबह कैसे प्रदेश से BJP का सुफा सूपड़ा साफ हो जाता है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं VOICE OF PANIPAT और मैं हूं आपके साथ Kulwant Singh. एक जेजेपी नेता का बयान कल से वायरल हो रहा है। हमने VOICE OF PANIPAT पर एक इंटरव्यू दिखाया है देवेंद्र काद्यान का, जेजेपी के प्रदेश उपाध्यक्ष हैं। प्रदेश उपाध्यक्ष साहब ये मानते हैं अगर ये करनाल लोकसभा से कांग्रेस मजबूत उम्मीदवार उतारती है तो मनोहर लाल की पीएचडी जो है वो फटती हुई नजर आएगी। ये बयान जो है काफ़ी वायरल हो रहा है। एक दैनिक अखबार ने इसे प्रमुखता से जो है चलाया है, इस खबर को प्रमुखता से जो है छापा है। और साथ ही उस इंटरव्यू में एक बात देवेंद्र काद्यान ने और कही है। देवेंद्र काद्यान के बारे में आपको बता दें, दुष्यंत चौटाला परिवार के वो काफ़ी नज़दीक हैं और पार्टी में प्रदेश उपाध्यक्ष हैं। उनका ये भी कहना है कि अगर जो कांग्रेस दो टिकट यानी कि दो लोकसभा की सीटें जो हैं उन्हें दे देती है तो बाकी आठ सौ, आठ लोकसभा सीटों पर वो BJP का सूपड़ा साफ कर देंगे।
कांग्रेस जो है कहती है कि जजपा जो है वोट काटने के लिए आ रही है।
हम्म,
मैं हुड्डा साहब आपके चैनल के माध्यम से हुड्डा साहब को कहना चाहूँगा कि आप जजपा के साथ गठबंधन करो, दो सीट हमें दो, देखो सुबह कैसे प्रदेश से BJP का सुफा सूपड़ा साफ हो जाता है।
हम्म,
आज जो है मनोहर लाल जी को जिताने का काम अगर कोई करेगा तो वो कांग्रेस करेगी।
हम्म,
कांग्रेस की फिक्सिंग हो चुकी है करनाल लोकसभा क्षेत्र पर। अगर वो मजबूत कैंडिडेट नहीं देंगे जनता को तो अमूमन मनोहर लाल जी जीत जाएंगे।
हम्म, हम्म।
वो कांग्रेस को तय करना है कि किस अच्छा कैंडिडेट सर्वे कराए, यहां से कौन मजबूत कैंडिडेट है, उस कैंडिडेट को चुनाव लड़ाए। अब आप डम्मी कैंडिडेट को खड़ा कर दोगे तो क्या मानसिकता है ये?
यानी कि सीधा साधा एक चीज जो है देखने को मिल रही है, सीधी साधी, कि वो BJP को जड़ से उखाड़ने के लिए हरियाणा में कुछ भी कर सकते हैं। अब वो कांग्रेस के ऊपर जो है डोरे डाल रहे हैं और ख़ास तौर पर ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि अगर जो दो सीटें यानी कि दो लोकसभा की टिकट उन्हें दे दें तो दसों की दसों सीटों पर और आठ जो कांग्रेस की सीटें रहेंगी उस पर BJP का सूपड़ा जो है साफ हो जाएगा। और अंदाजा इसी बात से लगाएं कि जेजेपी अब जो है कांग्रेस के ऊपर डोरे डालती हुई नजर आ रही है। ये एक बड़ा बयान है जेजेपी देवेंद्र काद्यान की तरफ से। जेजेपी के बड़े नेता हैं और जाहिर तौर पर जब वो बयान ऐसा देते हैं तो बड़ी सोच समझ के वो जो है बयान दे रहे हैं और साथ ही इशारा कर रहे हैं, इशारों ही इशारों में वो इशारा ये कर रहे हैं कि कांग्रेस कोई मजबूत चेहरा जो है यहाँ से उतार दे। और साथ ही ये भी एक इशारा है, अगर वो मजबूत कैंडिडेट या डमी मजबूत कैंडिडेट की जगह को डमी कैंडिडेट कांग्रेस उतारती है तो जाहिर तौर पर BJP और कांग्रेस की आपसी सहमति होगी, इसलिए जो है डमी कैंडिडेट जो है उतारा जा रहा है। अगर उनसे ये चीज़ पूछी गई कि आपकी नज़र में डमी कैंडिडेट कौन हो सकता है, ऑफ द रिकॉर्ड तो बताते हैं, लेकिन ऑन द रिकॉर्ड उन्होंने बात जो है वो सामने नहीं की। इशारा वो भी कर रहे हैं कि पंजाबी चारा जो है करनाल लोकसभा से उतार दिया जाए मनोहर लाल के सामने तो मनोहर लाल हार सकते हैं। ये इशारा जो है जेजेपी नेता देवेंद्र काद्यान की तरफ से किया गया।
तो इसका मतलब आप मनोहर लाल जी को जिताना चाह रहे हो कांग्रेस? हम हम उनके बी टीम नहीं है, कांग्रेस बी टीम होने जा रही है करनाल लोकसभा क्षेत्र के अंदर। कुलवंत जी, मैं आपके चैनल के माध्यम से ये बात कहना चाहूंगा, अगर कांग्रेस गलत उम्मीदवार को टिकट देगी तो ये नुकसान जो है प्रदेश को उठाना पड़ेगा।
चाणक्य पंडित कुलदीप शर्मा, बुल्ले शाह और धर्मपाल गुप्ता, चरणजीत सिंह, प्रेम सचदेवा, ये नाम आ रहे हैं। आपको क्या लगता है इनमें से डमी कैंडिडेट कौन सा हो सकता है? जैसे आप डमी कैंडिडेट की बात कर रहे हैं, और मजबूत कौन सा हो सकता है?
देखिए, मैं किसी का नाम तो नहीं लूँगा कि डम्मी कौन है क्या नहीं है, पर मजबूत देखो यहाँ की जनता को भी पता है और कांग्रेस के नेताओं को भी पता है कि यहाँ मजबूत कौन रहेगा, कौन मजबूत स्थिति में चुनाव लड़ सकता है। कांग्रेस को देख के जो है सर्वे करा के टिकट देनी चाहिए, ना कि किसी परिवारवाद को टिकट देना चाहिए। कांग्रेस मजबूती से और अच्छे कैंडिडेट को चुनाव ले लड़ती है तो मैं समझता हूं कि बहुत अच्छी फाइट रहेगी, बहुत अच्छे मार्जिन से जजपा भी चुनाव जीतेगी और विपक्षी दल भी चुनाव जीतने का काम करेगा।
और इस बयान को लेकर पूरे हरियाणा में एक सुगबुगाहट ये हो गई है। ये बयान से ये पता लग रहा है कि अब कांग्रेस के साथ जेजेपी जो है जाना चाहती है और दो सीटें जो BJP से मांग रही थी अब वो कांग्रेस से मांगती हुई नजर आ रही है। लेकिन ऐसा होगा नहीं होगा ये भविष्य के गर्भ में है। लेकिन इस बयान के कई मायने जो है राजनीतिक गलियारों में हो रहे हैं और राजनीतिक से जुड़े जितने भी पंडित हैं वो कह रहे हैं कि वाकई में अगर ये दोनों पार्टियां इकट्ठे आ जाती हैं तो शायद हरियाणा में कमाल हो सकता है। आपका इस वीडियो को लेकर क्या कहना है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और इस वीडियो को साथ के साथ शेयर जरूर करते रहें।
जजपा बहुमत बहुत जबरदस्त चुनाव लड़ने जा रही है। अगर कांग्रेस यहां से मजबूत कैंडिडेट देती है तो मनोहर लाल जी की पीएचडी पार्टी जाएगी।
अब जो है मुकाबला कठिन होता हुआ नजर आ रहा है। कांग्रेस कभी भी घोषणा कर सकती है उम्मीदवार उम्मीदवारों की और जेजेपी पहले नवरात्रे में बात कर रही है कि उन नवरात्रों के दौरान अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर सकती है। थोड़ी देर पहले हमने एक वीडियो में दिखाया था कि मराठा वीरेंद्र वर्मा हुड्डा से मिले हैं और राजनीतिक गलियारों में ये भी चर्चा है कि हुड्डा से वो टिकट की मांग कर चुके हैं और अपने आला जो आला कमान है इनका एनसीपी का, उनसे जो है बात कर चुके हैं कि गठबंधन में करनाल लोकसभा सीट जो है उन्हें दी जाए।
कि BJP जो है, मैं समझता नहीं कि यहाँ से पाँच छः सीट ले भी सकती है।
उधर अभय चौटाला जो है वो भी डोरे डाल रहे हैं मराठा वीरेंद्र वर्मा के ऊपर। मराठा वीरेंद्र वर्मा एक जाना पहचाना चेहरा है, उनके ऊपर एक ठप्पा ये है कि जब भी वो पार्टी की टिकट उन्हें नहीं मिलती वो पार्टी छोड़ देते हैं और दूसरी पार्टी में चले जाते हैं। अब बड़ी बात यह है कि देवेंद्र कादियान का ये बयान बड़ी तेजी से वायरल हो रहा है और आप इस बयान को लेकर क्या कहेंगे हमें कमेंट बॉक्स में साथ के साथ जरूर बताते जाएं और इस वीडियो को साथ के साथ शेयर जरूर करते हैं और Facebook पेज को फॉलो जरूर करें और साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।